आज Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
हेलो एवरीवन, आज का हमारा क्वेश्चन है एल लंबाई के एक लोलक का लघु दोलनों के लिए आवर्तकाल टी है, ठीक है। एक अवरोध कीलक के सीधे नीचे इस प्रकार रखा है कि केवल डोरी का निम्नतम एक चौथाई लोलक बॉब का अनुसरण कर सके, ठीक है। जब यह चित्र में दर्शाए अनुसार विराम स्थिति से झूलता है, बॉब को स्थिति तक पहुँचने में लगा समय क्या होगा यदि उसे उस स्थिति से मुक्त किया जाए, ठीक है। तो हमें ऑप्शंस दे रखे हैं, उनमें ऑप्शन वन दे रखा है टी, ऑप्शन टू दे रखा है टी बाय टू, ठीक है। ऑप्शन थ्री दे रखा है three T by four, option four दे रखा है टी बाय फोर, ठीक है। तो हमें बताना है कि इनमें से कौन सा ऑप्शन है वो करेक्ट होगा, ठीक है। तो यहाँ हमें क्या बोला गया है, यहाँ पे हमें बोला गया है कि यहाँ पे क्या है, सरल लोलक है, ठीक है। इसको इस स्थिति ए से छोड़ा गया है, ठीक है। तो जब इसको स्थिति ए से छोड़ा गया है तो ये क्या करता है, पहले सर, सरल आवर्त गति करने लगता है, ठीक है। तो पहले ये यहाँ पर आएगा, ठीक है, इस स्थिति पे, फिर यहाँ से आकर फिर केवल यहाँ पर जो है इसका केवल यहाँ पे पूरा एल लंबाई का जो लोलक था वो इधर आ रहा था, ठीक है। लेकिन अब यहाँ पे क्या होगा कि केवल जो एल बाय फोर लंबाई है उसका जो लोलक है वही क्या कर रहा है, सरल आवर्त गति कर रहा है, ठीक है। फिर ये यहाँ पे आ जाएगा, ठीक है, लोलक घूमता हुआ, ठीक है, इस पोजीशन पे आ जाएगा, ठीक है। फिर क्या होगा, फिर ये वापस इधर आएगा, ठीक है, और फिर ये लोलक वापस एल लंबाई का वापस इधर चल जाएगा, ठीक है। इस स्थिति तक आने पर कितना टाइम लगेगा वो हमें बताना है, ठीक है। तो वो क्या होगा, आवर्तकाल के बराबर होगा, ठीक है। तो हम यहाँ से देख सकते हैं कि हमें दे रखा है जो पूरा एल लंबाई का लोलक है उसका जो आवर्तकाल होगा वो कितना दे रखा है हमें, टी दे रखा है, ठीक है। तो लोलक का आवर्तकाल, आवर्तकाल हमें कितना दे रखा है, कितना दे रखा है, टी दे रखा है, ठीक है। और हम जानते हैं कि अगर ये एल लंबाई का है तो जो इसका आवर्तकाल होगा टी, वो होता है टी बराबर two pi under root L by G, ठीक है। एल क्या है, लंबाई है, और जी क्या है, गुरुत्वीय त्वरण है, ठीक है। तो ये क्या है, लोलक का आवर्तकाल टी, ठीक है। तो हमें बोल रखा है इस बॉब को यहाँ से यहाँ पे विरामावस्था में था, यहाँ से इसको क्या कर रहा है, छोड़ा गया है और वापस ये यहाँ पर आ गया, ठीक है। तो यहाँ पे हम लिख सकते हैं बॉब को वापस वापस उस स्थिति तक, उस स्थिति तक स्थिति तक पहुँचने में पहुँचने में लगा समय लगा समय किसके बराबर होगा? वो बराबर होगा T one by two plus T two by two, ठीक है। तो टी वन कौन सा आवर्तकाल है कि ये जो है लोलक क्या है, पहले यहाँ से यहाँ तक आया, कौन सी लंबाई का, एल लंबाई का, ठीक है। तो जो उसका आवर्तकाल है वो कितना है, टी वन है, ठीक है। और टी टू क्या है कि जो एल बाय फोर लंबाई का था गया, यहाँ से पहले यहाँ गया, आवर्तकाल कितना है, टी टू है। तो ये टी टू और ये टी वन, ठीक है। तो हम जानते हैं कि टी बराबर two pi under root L by G होता है। तो यहाँ से हम लिख सकते हैं टी वन बराबर कितना आ जाएगा, क्योंकि एल लंबाई का है ये भी, तो कितना हो जाएगा one by two two pi under root L by G plus ये कितना हो जाएगा one by two two pi under root कितना आ जाएगा, ये कितनी लाइन का था एल बाय फोर, तो कितना आ जाएगा L by four upon G, ठीक है। तो यहाँ से कितना आ जाएगा, यहाँ आ जाएगा one by two two pi under root L by G plus one by two into two pi, ये कितना आ जाएगा, अपॉन में फोर आएगा, फोर का अगर हम वर्गमूल लेंगे तो कितना आ जाएगा टू, ठीक है। तो two pi upon two under root L by G, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, हम two pi under root L by G क्या ले लेंगे, कॉमन ले लेंगे, ठीक है। तो कितना आ जाएगा two pi under root L by G, ठीक है। यहाँ पे कितना आ जाएगा वन बाय टू प्लस यहाँ पे कितना आ जाएगा वन बाय फोर, ठीक है। तो अगर हम यहाँ से इसको सॉल्व करें तो यहाँ से कितना आ जाएगा, यहाँ से आ जाएगा two pi under root L by G, ठीक है। और ये कितना आ जाएगा फोर, तो ये कितना आ जाएगा टू प्लस वन, ठीक है। तो अगर हम इसको सॉल्व करें तो यहाँ से कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा three by four two pi under root L by G, ठीक है। तो two pi under root L by G किसके बराबर है, टी के बराबर, ठीक है। तो यहाँ से कितना आ जाएगा थ्री बाय फोर टी, ठीक है। तो कितना आ जाएगा थ्री टी बाय फोर, ठीक है।
तो अगर हम यहाँ से देखें तो कौन सा ऑप्शन करेक्ट है, तो जो ऑप्शन थ्री है थ्री टी बाय फोर, ये ऑप्शन इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा। Okay, thank you.
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET, I I T, JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।